Hello everyone, this is Urvashi Rai and I welcome you all on my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं स्टैटिस्टिक्स चैप्टर का एक और नया टॉपिक जो है mean of a grouped data. Last part of video में हमने समझा था कि स्टैटिस्टिक्स क्या होता है, डेटा कितने टाइप्स के होते हैं और साथ ही किसी भी अनग्रुप्ड डेटा का मीन हम कैसे निकालते हैं। जस्ट सपोज हमारे पास किसी क्लास में स्टूडेंट्स ने कितने मार्क्स ऑब्टेन किए हैं टेस्ट में, इसका डेटा दिया हुआ है, ठीक है। तो इस केस में जो आपके पास ऑब्जर्वेशंस अवेलेबल हैं ये एक तरह का अनग्रुप्ड डेटा है, यानी अनऑर्गेनाइज्ड है, रॉ इन्फॉर्मेशन है स्टूडेंट्स के मार्क्स को लेकर। तो इस केस में मीन निकालने के लिए हम क्या करते हैं, हमारे पास जितने भी ऑब्जर्वेशन हैं इनका सम कर लेते हैं और जितने भी टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस हैं, यानी एट स्टूडेंट्स का मार्क्स दिया है तो इसे हम एट से डिवाइड कर लेंगे। इनका सम क्या हो जाएगा, so that will be, so this will be equal to forty. When it is divided by eight it will result into five. तो ये जो फाइव आया है ये क्या है, इस केस में मीन है, ठीक है। मीन को हम हमेशा एक्स बार से रिप्रेजेंट करेंगे STATISTICS Chapter में। तो ये फाइव इसका सेंट्रल वैल्यू है इस पूरे डेटा का, क्लियर है। अब बात करते हैं फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल की। अब ये क्या है और क्यों यूज़ होता है। तो जब हमारे पास जो नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस हैं वो बहुत ज़्यादा हो, ठीक है, और हमारे पास जो डेटा हो उसमें इंफॉर्मेशन कुछ इस तरह से हो कि कोई एक ऑब्जर्वेशन बार बार रिपीट हो रहा हो, तो उस केस में हम हमारे कैलकुलेशन को कम करने के लिए फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल का यूज़ करते हैं, ठीक है। यानी कि यहाँ पर देखो, यहाँ जो डेटा दिया है स्टूडेंट्स का मार्क्स दिया हुआ है, ठीक है, क्लास टेस्ट में ऑब्टेन किया है स्टूडेंट्स ने। तो इस केस में हमारे पास कुछ ऐसा ऑब्जर्वेशन है, कुछ ऐसे ऑब्जर्वेशन है जो बार बार रिपीट कर रहे हैं। तो फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल में हम क्या करते हैं, हम काउंट कर लेते हैं कि कोई भी ऑब्जर्वेशन कितनी बार आ रहा है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर, चलो पहले हम इसे कंप्लीट कर लेते हैं इस टेबल को। इस टेबल में जो मार्क्स हमारे पास ऑब्टेन हो रहा है वो है two three four five six seven. अब हम काउंट करते हैं, टू कितने टाइम्स आ रहा है इस लिस्ट में, वन टाइम, ठीक है। थ्री कितने टाइम्स आ रहा है, तो थ्री देखो यहाँ दो बार आ रहा है, सो इसकी फ्रिक्वेंसी हो जाएगी टू। फोर की फ्रिक्वेंसी, चलो हम फोर को काउंट कर लेते हैं, फोर की फ्रिक्वेंसी क्या हो जाएगी, सो फोर यहाँ पेयर हो रहा है, यहाँ और यहाँ, यानी थ्री टाइम्स। सिमिलरली हम बाकी जितने भी मार्क्स हैं यहाँ पर उनका फ्रिक्वेंसी फाइंड आउट कर सकते हैं। क्लियर है ये बात। तो फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल से हमें क्या हेल्प मिलता है कि अगर कोई डेटा एक बार से ज़्यादा बार आ रहा है तो जितनी बार वो आ रहा है ना उतनी बार कंटिन्यूअसली उसको ऐड करने के बजाय अगर हम उसको उसकी फ्रिक्वेंसी से मल्टीप्लाई कर दें तो हमारा कैलकुलेशन कम हो जाएगा, ठीक है। अगर इसी तरह से हमारे पास 50 या 100 ऑब्जर्वेशन हो तो उस केस में कोई भी एक ऑब्जर्वेशन कई बार रिपीट होता है तो हम बार-बार उस ऑब्जर्वेशन को ऐड करने की जगह पर उस ऑब्जर्वेशन को उसकी फ्रिक्वेंसी से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। इतनी बात क्लियर है।
अब इस फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल में हम जो हमारे पास इंफॉर्मेशन गिवन होती है, जैसे हम मार्क्स दिया हुआ है तो इसे एक्स आई से और फ्रीक्वेंसी को एफ या फिर एफ आई से डिनोट करते हैं। और अब हमें इनका प्रोडक्ट निकालना है क्योंकि हमें सारे डेटा का सम चाहिए, ठीक है। तो अगर यहाँ पर थ्री टू टाइम्स आ रहा है तो हमें थ्री को टू टाइम्स ऐड करना होगा, इसलिए हम थ्री इंटू टू कर रहे हैं। इसका मतलब ये हो रहा है कि थ्री टू टाइम्स ऐड हो रहा है। तो यहाँ पर हम इन ऑब्जर्वेशंस को इनकी फ्रिक्वेंसी से इसीलिए मल्टीप्लाई करते हैं क्योंकि हमें उन सारे ऑब्जर्वेशंस का सम चाहिए, ठीक है। तो अगर फोर थ्री टाइम्स आ रहा है तो हम फोर को थ्री टाइम्स ऐड करेंगे या फिर फोर को थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो उसी का सम देगा, है ना। जैसे यहाँ पे फाइव जो है हमारा थ्री टाइम्स आ रहा है तो या तो हम फाइव को थ्री टाइम्स ऐड कर दें या फिर हम फाइव को उसकी फ्रिक्वेंसी से यानी कि थ्री से मल्टीप्लाई कर दें तो भी हमें इसका सम मिल जाएगा, दैट इज़ फिफ्टीन। तो जब हमारे पास डेटा बहुत ज़्यादा हो, ठीक है, यहाँ तो फाइव से थ्री टाइम्स आ रहा था, अगर मान लेते हैं कोई लार्ज नंबर है जैसे नाइन्टी सिक्स, वो सेवन टाइम्स आ रहा है, तो अब नाइन्टी सिक्स को सेवन टाइम्स ऐड करने के बजाय हम नाइन्टी सिक्स को डायरेक्ट सेवन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो भी हमें सेवन टाइम्स नाइन्टी सिक्स का सम ही देगा। क्लियर? तो इस तरीके से करने से जो कैलकुलेशन होता है वो हमारा कैलकुलेशन का टाइम बचता है, ठीक है, हमें ज़्यादा कैलकुलेशन नहीं करना पड़ता है इस अप्रोच से। इसीलिए जब हमारे पास जो ऑब्जर्वेशन लिस्ट होती है वो लंबी होती है, ज़्यादा ऑब्जर्वेशंस होते हैं और उस लिस्ट में ऑब्जर्वेशन रिपीट होता है कई बार, तो हम उन सारे ऑब्जर्वेशंस का डायरेक्ट सम करने के बजाय उनको उनकी फ्रिक्वेंसी से मल्टीप्लाई करके तब कैलकुलेशन को आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर एक्स आई और एफ आई का प्रोडक्ट क्या हो जाएगा, two six twelve, okay fifteen, then again twelve and this is twenty eight. अब हमारे पास यहाँ जो है एक्स आई एफ आई ये सारे ऑब्जर्वेशंस का सम आ गया है, ठीक है। मीन का फॉर्मूला क्या होता है, सम ऑफ ऑल ऑब्जर्वेशंस, यानी यहाँ जो एक्स आई एफ आई के पूरे सम की वैल्यू मिलेगी ना, वही हमारे सारे ऑब्जर्वेशंस के सम को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक। इसके साथ ही हमने देखा है कि मीन का जो फॉर्मूला होता है उसमें नीचे नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस होते हैं, तो यहाँ पर ये जो फ्रिक्वेंसी है इसका सम नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस को रिप्रेजेंट करेगा। कैसे? तो देखो यहाँ टू जो है एक बार आ रहा है, यानी ये ऑब्जर्वेशन सिर्फ एक ऑब्जर्वेशन है, ठीक है। यहाँ पे दो स्टूडेंट्स के थ्री मार्क्स आ रहे हैं, यानी कि यहाँ पर दो ऑब्जर्वेशन है। इसी तरह से इस केस में हमारे पास तीन ऑब्जर्वेशन है, नेक्स्ट केस में भी थ्री ऑब्जर्वेशंस हैं, नेक्स्ट केस में टू ऑब्जर्वेशंस हैं और लास्ट केस में फोर ऑब्जर्वेशंस हैं। इसीलिए जब हम इस केस में मीन निकालते हैं तो हम जो फ्रिक्वेंसी होती है उसकी वैल्यू को ऐड करते हैं, क्योंकि ये जो फ्रिक्वेंसी का सम है ये हमें टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन देता है। क्लियर?
अब इस केस में मीन का फॉर्मूला क्या हो जाएगा? तो देखो एक्स आई एफ आई को ऐड कर रहे हैं तो फॉर्मूले में भी एक्स आई एफ आई आएगा, ठीक है। तो X one F one plus X two F two plus X three F three, इसी तरह से करते करते लास्ट टर्म जो हमारा आएगा वो हो जाएगा एक्स एन एफ एन। और नीचे हम क्या ऐड कर रहे हैं, फ्रीक्वेंसी को, that is F one plus F two up to F N. अब ये जो फॉर्मूला आया है ना, ये कैसे आया, देखो यहाँ एक्स आई है, ठीक है। एक्स आई का मतलब ये हो गया कि जब हम आई की डिफरेंट वैल्यूज़ रखेंगे, like I is equal to one तो वो एक्स वन को रिप्रेजेंट करेगा, I is equal to two तो वो एक्स टू को रिप्रेजेंट करेगा। सिमिलरली एफ आई में भी जब हम आई की डिफरेंट वैल्यूज़ रखेंगे तो वो हमें F one, F two, F three इस तरह से अप टू एन टर्म्स जितने भी हमारे पास ऑब्जर्वेशन है उन सारी फ्रिक्वेंसी की वैल्यू देगा, ठीक है। तो एक्स वन एफ वन का मतलब हो गया कि जब I is equal to one है तो एक्स और एफ की जो वैल्यू है उसका प्रोडक्ट, क्लियर। तो देखो यहाँ पे ये सारी वैल्यूज़ जो है वो ऐड हो रही हैं। तो जब हम एडिशन करते हैं इस तरीके से तो हम इसे लिखते हैं summation of X I F I divided by summation of F I, ठीक है। और यहाँ पे आई की जो वैल्यू है वो डिफर कर रही है वन से एन तक, clear, X I F I के केस में भी और, और तुम्हारी जो फ्रिक्वेंसी है उसके केस में भी। इसका मतलब होता है ये जो हमने साइन यहाँ ड्रॉ किया है इसे कहते हैं सिग्मा, ठीक है, इस साइन को। और यहाँ जो हम कर रहे हैं ना, जो अप्लाई करते हैं जब इसको किसी भी चीज़ पे, तो वो होता है समेशन। तो हम क्या करेंगे, जैसे जैसे आई की वैल्यू चेंज करते जाएंगे वैसे वैसे हमें x और f का प्रोडक्ट मिलता जाएगा, ठीक है। I is equal to one का मतलब हो गया X one F one, I is equal to two का मतलब हो गया एक्स टू एफ टू, इस तरह से हम एक्स एन एफ एन तक सम निकाल लेंगे। तो ये जो सम हम निकाल रहे हैं उसे हम शॉर्ट में इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये होता है हमारा मीन का फॉर्मूला। नीचे हम एफ आई का मतलब हो गया कि एफ की जितनी भी वैल्यूज़ हैं अप टू एन उनका सम कर रहे हैं, क्लियर है। अब यहाँ जो हमें फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल दिया है ये अनग्रुप्ड डेटा का फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल है। इसे हम कहते हैं डिस्क्रीट फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल, ठीक है। इसे हम ड्रॉ करते हैं in case of ungrouped data. अब डिस्क्रीट का मतलब क्या हो गया कि हम हर एक इंडिविजुअल ऑब्जर्वेशन की बात कर रहे हैं। जैसे यहाँ पे टू मार्क्स कितने स्टूडेंट्स का आया, तो एक पर्टिकुलर मार्क्स कितने लोगों का आया है ये काउंट कर रहे हैं, इसलिए इसे कहते हैं discrete frequency distribution table, clear. अब हम देखेंगे कॉन्टिन्यूअस फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल, जिसे हम ग्रुप्ड डेटा के केस में ड्रॉ करते हैं। तो चलिए समझते हैं। ग्रुप्ड फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल के केस में हम क्या करते हैं, जो डेटा हमारे पास गिवन होता है, जितने भी ऑब्जर्वेशंस गिवन होते हैं उनको ग्रुप्स में डिवाइड करते हैं, ठीक है। मतलब अब हम ये नहीं काउंट करेंगे कि टू मार्क्स कितने स्टूडेंट्स का आया है, थ्री मार्क्स कितने स्टूडेंट्स का आया है, बल्कि उनको हम डिफरेंट ग्रुप्स में या फिर इंटरवल में डिवाइड कर देते हैं।
तो सबसे पहले बात करते हैं क्लास इंटरवल की, ठीक है। क्लास इंटरवल का मतलब हो गया ग्रुप्स जो हम डिवाइड करने वाले हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर अब हम ये देखेंगे कि जीरो से टू मार्क्स लाने वाले स्टूडेंट्स कितने हैं, similarly two to four marks लाने वाले स्टूडेंट्स कितने हैं, फोर टू सिक्स लाने वाले कितने हैं और सिक्स टू एट लाने वाले कितने हैं, ठीक है। तो ये जो कॉन्टिन्यूअस फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन का अप्रोच है इसको तब हम यूज़ करते हैं जब हमारे पास जो नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस हो वो बहुत लार्ज हो। जैसे जस्ट सपोज कोई एंट्रेंस एग्जाम है, उसमें अराउंड फाइव थाउजेंड स्टूडेंट्स के, अ, मार्क्स का डेटा हमारे पास अवेलेबल है, तो उस केस में अगर आप डिस्क्रीट फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल का अप्रोच यूज़ करोगे तो आपको क्या करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि कोई एक पर्टिकुलर मार्क्स कितने स्टूडेंट्स ने ऑब्टेन किया है। तो अब वो एक काफ़ी हेक्टिक यानी कि लेंदी मेथड हो जाता है, काफ़ी सारे मार्क्स मिल जाएंगे आपको और बहुत सारे स्टूडेंट्स ने उस मार्क्स को स्कोर किया होगा, तो जो टेबल हमारा मिलेगा वो बहुत लार्ज होगा। फिर हमें उतनी ही बार एक्स आई एफ आई की वैल्यू भी कैलकुलेट करनी होगी, उसके बाद उसका सम करना होगा। तो अब इसी लेंदी मेथड से बचने के लिए हम एक नया अप्रोच यूज़ करने वाले हैं जो है कॉन्टिन्यूअस फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल। इसमें ग्रुप्स में डिवाइड कर देने के कारण ये फ़ायदा होता है कि अगर रेंज बहुत ज़्यादा है मार्क्स का तो हम स्टूडेंट्स को डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स में डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे अगर हम जीरो से टू, अ, मार्क्स लाने वाले स्टूडेंट्स को एक ग्रुप में रख दें, two to four, four to six, six to eight, तो देखो आपका जो, अ, डिस्क्रीट फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन का जो टेबल आपने ड्रॉ किया था उसके कंपैरिजन में ये टेबल काफ़ी छोटा है, यानी हमें जो डेटा मिलेगा ना कैलकुलेट करने के लिए वो कम मिलेगा, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे कि काउंट कर लेंगे कि कितने स्टूडेंट्स इन क्लास इंटरवल में लाई कर रहे हैं। ये जो हमारा रेंज है जैसे कि जीरो से टू, इसे हम कहते हैं क्लास इंटरवल। इसमें जो वैल्यू, अ, स्टार्टिंग वैल्यू होती है उसे हम कहते हैं लोअर क्लास लिमिट। एक तरह से समझ लो कि अगर ये क्लास इंटरवल है तो इसकी कोई ना कोई लिमिट होगी, यानी स्टार्टिंग पॉइंट, एंड पॉइंट। इसमें सिर्फ वही स्टूडेंट्स आएंगे जिनका जीरो से टू के बीच में मार्क्स हैं, उसके आगे वाले मार्क्स के स्टूडेंट्स इस, अ, रेंज में नहीं लाई करेंगे, यानी इनकी कुछ लिमिट है, बाउंड्री है, ठीक है। तो जिस वैल्यू से ये क्लास इंटरवल स्टार्ट हो रहा है उसे कहते हैं लोअर क्लास लिमिट, ठीक है, लोअर लिमिट को रिप्रेजेंट कर रहा है ये, और इस टू को कहते हैं अपर क्लास लिमिट। क्लियर है? तो ये जो लिमिट्स हैं ये सेट कर दी गई अलग-अलग क्लास इंटरवल्स के लिए। अब इसकी हम फ्रिक्वेंसी फाइंड आउट करेंगे, यानी जिस रेंज में जितने भी स्टूडेंट्स आ रहे होंगे अकॉर्डिंग टू their marks, वो उस क्लास इंटरवल की फ्रिक्वेंसी हो जाएगी। अब जीरो से टू मार्क्स लाने वाले स्टूडेंट्स कितने हैं, तो जीरो से टू का मतलब क्या हो गया, जीरो, वन और टू मार्क्स लाने वाले स्टूडेंट्स, ठीक है।
इसी तरह से टू टू फोर वाले में कौन आ जाएगा, टू थ्री फोर। अब यहाँ पर अगर आप देखो तो ये जो टू है ना, ये दोनों इंटरवल में आ रहा है, ठीक है, ज़ीरो टू टू में भी, टू टू फोर में भी। तो इस केस में हम क्या करते हैं कि जब हम इन क्लास इंटरवल्स में जो भी ऑब्जर्वेशन है जो लाई कर रहे हैं उसको जब देखते हैं तो हम क्या करते हैं कि ये जो हमारी लिमिट्स होती है, लोअर क्लास लिमिट और अपर क्लास लिमिट, तो ये टू जो है यहाँ भी है यहाँ भी है, इस वजह से हम अपर क्लास लिमिट को हर बार एक्सक्लूड कर देते हैं। यानी ज़ीरो टू टू वाले में सिर्फ वही स्टूडेंट्स आएंगे जिनका मार्क्स या तो ज़ीरो आया है या फिर वन आया है। टू मार्क्स लाने वाले स्टूडेंट्स को हम नेक्स्ट ग्रुप में इंक्लूड करेंगे, यानी टू टू फोर मार्क्स लाने वाले इंटरवल में, ठीक। अब यहाँ पे टू जिनका आया है वो इंक्लूड होंगे, थ्री जिनका आया है वो इंक्लूड होंगे, पर फोर जिन स्टूडेंट्स का मार्क्स आया है वो फिर से नेक्स्ट इंटरवल में चले जाएंगे। इसका मतलब ये हो गया कि हर क्लास इंटरवल में हम लोअर लिमिट को इंक्लूड करते हैं और अपर लिमिट को एक्सक्लूड करते हैं। तो अब जीरो से टू जो क्लास इंटरवल है इसकी फ्रिक्वेंसी क्या हो जाएगी, तो हमें जीरो और वन मार्क्स लाने वाले स्टूडेंट्स को देखना पड़ेगा। तो यहाँ पर कोई भी स्टूडेंट ऐसा नहीं है जिसका जीरो या फिर वन मार्क्स आया हो, यानी इस क्लास इंटरवल की जो फ्रिक्वेंसी है वो जीरो हो जाएगी। क्लियर। अब टू टू फोर वाले में कौन से स्टूडेंट्स लाई करेंगे, जिनका टू और थ्री मार्क्स आया है, यानी इस क्लास इंटरवल की फ्रिक्वेंसी हो गई थ्री। फोर टू सिक्स में फोर और फाइव लाने वाले स्टूडेंट्स को काउंट करो, तो यहाँ पर फोर और फाइव मार्क्स लाने वाले स्टूडेंट्स कितने हैं, तो one two three four five six seven, यानी इसकी इस क्लास इंटरवल की फ्रिक्वेंसी हो गई सेवन। इसी तरह से सिक्स टू एट मार्क्स लाने वाले स्टूडेंट्स की फ्रिक्वेंसी हो जाएगी सिक्स। क्लियर है? तो I hope ये जो कॉन्टिन्यूअस फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल का मतलब है ये आपको समझ में आ गया होगा कि इसे हम क्यों यूज़ करते हैं और कैसे यूज़ करते हैं। अब हम देखते हैं कि इस केस में हम मीन कैसे फाइंड करेंगे। अब हमने देखा था कि अगर हम फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल को यूज़ करके मीन निकालें तो हमें दो चीज़ें चाहिए होती हैं, ठीक है। मीन का फॉर्मूला क्या था, summation of X I F I divided by summation of F I, यानी कि इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग हमें दो चीज़ों की रिक्वायरमेंट है, एक होता है एक्स आई और एक होता है एफ आई, यानी कि फ्रिक्वेंसी। तो फ्रिक्वेंसी को हम एफ आई से रिप्रेजेंट करते हैं। अब हमें यहाँ पर एक्स आई की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। एक्स आई क्या था, पर्टिकुलर ऑब्जर्वेशंस। तो यहाँ पर तो हम इंटरवल ले रहे हैं, यानी हमें पर्टिकुलर ऑब्जर्वेशन को नहीं कंसिडर करना है, पर इस एक्स आई की कुछ तो वैल्यू होगी, ठीक है। तो इस वैल्यू को इस केस में, यानी कॉन्टिन्यूअस फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल के केस में हम खुद से निकालते हैं। तो ये एक्स आई क्या हो जाएगा यहाँ पर, ये हमारा जो लोअर क्लास लिमिट है, ठीक है, और ये जो अपर क्लास लिमिट है इसका एवरेज हो जाएगा। तो अब हम इन दोनों टर्म्स को ऐड करेंगे और उसको टू से डिवाइड कर देंगे, तो ये जो एवरेज आएगा यही एवरेज इस केस के लिए हमारे एक्स आई की तरह वर्क करेगा। तो अगर बात करें फर्स्ट इंटरवल की तो वो है ज़ीरो से टू, यानी लोअर क्लास लिमिट है ज़ीरो, अपर क्लास लिमिट है टू, इनका एडिशन हो जाएगा टू, इसको डिवाइड करेंगे टू से, सो दिस इज़ वन। तो ये वन जो है ये एक्चुअल में इस इंटरवल की मिड वैल्यू है, ठीक है। इसी तरह से अगर हम टू और फोर का एक्स आई निकालें यानी एवरेज निकालें तो वो हो जाएगा two plus four that is equal to six, और उसको जब टू से डिवाइड करेंगे it will be three. Similarly आप सारे क्लास इंटरवल्स का जो एवरेज है वो निकाल सकते हो। सो फोर टू सिक्स इस क्लास इंटरवल की हमारी जो एक्स आई की वैल्यू होगी वो क्या हो जाएगी, so this is ten by two that is five, यानी ये इसकी सेंट्रल वैल्यू इस क्लास इंटरवल की मिड वैल्यू को रिप्रेजेंट कर रहा है। सिक्स टू एट का मिड वैल्यू क्या हो जाएगा, सेवन। तो इस तरीके से हमें इस केस में एक्स आई खुद से निकालना होगा। अब जब हमें एक्स आई पता है, एफ आई पता है, तो हम जानते हैं कि मीन निकालने के लिए हमें एक्स आई एफ आई की ज़रूरत है, ठीक है, और एफ आई की ज़रूरत है, तो एफ आई तो आप यहीं पर ऐड कर सकते हो, इस पूरे फ्रिक्वेंसी को ऐड कर लो, so that will be three plus seven that is ten plus six that is sixteen, यानी एफ आई की जो वैल्यू आएगी समेशन ऑफ एफ आई वो आ जाएगी हमारी सिक्सटीन, ठीक है। अब हमें summation of X I F I निकालना है, तो सबसे पहले तो हम इनका प्रोडक्ट निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर हम एक और कॉलम ड्रॉ कर लेते हैं जिसमें हम इनके प्रोडक्ट को रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। So the first one is zero into one that is zero. अब इसी तरह से हम सेकेंड केस में एक्स आई एफ आई की वैल्यू निकाल लेंगे, that is nine, again seven into five is thirty five and six into seven is forty two. Clear. तो अब जब हमें एक्स आई एफ आई की वैल्यू मिल गई है तो हम summation X I F I divided by summation of F I इस फॉर्मूले को यूज़ करके हमारा जो मीन है वो निकाल सकते हैं। क्लियर है। अब यहाँ पे एक्स आई एफ आई का जो सम है वो आप निकालोगे तो ये आ जाएगा एटी सिक्स, ठीक है, और एफ आई तो वही रहेगा, ठीक है, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन उतना ही रहेगा। तो यहाँ पे समेशन ऑफ एफ आई क्या हो जाएगा, so that will be equal to sixteen, ठीक है, यानी सिक्सटीन स्टूडेंट्स का मार्क्स है और टोटल मार्क्स इस केस में कितना आया है एटी सिक्स। तो अब हम क्या करेंगे, एटी सिक्स को सिक्सटीन से डिवाइड कर देंगे तो ये आएगा अराउंड five point three seven five. Clear है। अब यहाँ पर अगर इस पर्टिकुलर क्वेश्चन की बात करूँ तो इस क्वेश्चन में हमने एक अनग्रुप्ड डेटा को ग्रुप्ड डेटा में कन्वर्ट किया है और उसका फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल ड्रॉ किया है, ठीक है। तो जब हम ग्रुप्ड डेटा की बात करते हैं तो वो एक कॉन्टिन्यूअस फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल होता है। क्लियर है ये बात। तो यहाँ पे जो हमने वैल्यू कैलकुलेट की है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में आपके पास रॉ इन्फॉर्मेशन भी गिवन है, इसलिए आप इसको डिस्क्रीट वाले अप्रोच से भी सॉल्व कर सकते हो, यानी इस डेटा का मीन निकाल सकते हो। तो अगर आप इसका मीन निकालोगे डिस्क्रीट के हेल्प से, डिस्क्रीट फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल से, तो आपको मिलेगा कि दोनों ही केसेस में जो हमारे मीन की वैल्यू आ रही है वो सेम आ रही है, ठीक है, यानी इनकी सेंट्रल वैल्यू सेम है। ऐसा इसलिए है क्योंकि भले ही अप्रोच डिफरेंट है पर दोनों ही सेम डेटा का मीन है। क्लियर है इतनी बात? अब आपके बुक में जो क्वेश्चंस गिवन हैं वो इस तरह से हैं कि आपको क्वेश्चन में क्लास इंटरवल और साथ में फ्रिक्वेंसी की वैल्यू गिवन होती है। एक्स आई की यानी जो हमारा क्लास मार्क होता है उसकी वैल्यू गिवन नहीं होती है, तो यहाँ पर हम एक्स आई की वैल्यू को खुद से कैलकुलेट करते हैं। क्लियर है? अब अगर आप डिस्क्रीट वाले टेबल से और साथ ही कॉन्टिन्यूअस फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल, इन दोनों से जो मीन आपने निकाला है इनको कंपेयर करो तो आपको एक छोटी सी बात देखने मिलेगी कि भले ही इनकी वैल्यू लगभग लगभग सेम है बट एक स्लाइट सा डिफरेंस है। अब ऐसा इसलिए है क्योंकि डिस्क्रीट के केस में हम जो एग्जैक्ट वैल्यू होती है एक्स की, यानी ऑब्जर्वेशंस जो होते हैं उनकी वैल्यू को डायरेक्टली यूज़ करते हैं और उसको उसके फ्रिक्वेंसी से मल्टीप्लाई करते हैं। क्लियर है? और अगर बात करें हम कॉन्टिन्यूअस फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल की, तो यहाँ पर हमने एक्स आई की वैल्यू खुद से निकाली है, यानी एक तरह का एजम्पशन लेके इस मेथड को यूज़ किया गया है, ठीक है। क्लास इंटरवल्स का मिड वैल्यू लिया गया है, एग्जैक्ट एक्स आई की वैल्यू यहाँ यूज़ नहीं हो रही है, ठीक। तो यहाँ पर मीन जो आया है वो लगभग लगभग उतना ही आएगा जितना डिस्क्रीट के केस में आता है, क्योंकि डेटा सेम है, ठीक है। तो ये एक तरह का मेथड है जो हमें कैलकुलेशन कम करने में हेल्प करता है, ठीक है। नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस लार्ज हो तब हम इसका यूज़ करते हैं, तो ये अराउंड उतनी ही वैल्यू दे देता है जितनी एग्जैक्ट वैल्यू होती है। तो इस मेथड को यूज़ करने से हमारा जो कैलकुलेशन का पार्ट होता है वो कम होता है। क्लियर है? तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि डिस्क्रीट और कॉन्टिन्यूअस फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल में क्या अंतर है। डिस्क्रीट के केस में हम हर एक पॉइंट की अलग से बात करते हैं और उसकी फ्रिक्वेंसी निकालते हैं। कॉन्टिन्यूअस के केस में हम हर बार इंटरवल लेते हैं और उस पर्टिकुलर इंटरवल का फ्रिक्वेंसी निकालते हैं। क्लियर है इतनी बात? तो अगर कैलकुलेशन वाइज देखें तो डिस्क्रीट के केस में एक्स आई एफ आई की वैल्यू ऑलरेडी गिवन थी, तो हम डायरेक्ट फॉर्मूला अप्लाई कर लेते हैं। कॉन्टिन्यूअस के केस में हमें एफ आई की वैल्यू गिवन होती है, क्लास इंटरवल गिवन होता है, हमें बस उस क्लास इंटरवल की मिड वैल्यू को एक्स आई मानकर चलना होता है और उसी एक्स आई को अब हम आगे बिल्कुल उसी तरह से यूज़ करेंगे जैसे हम डिस्क्रीट के केस में करते थे।
यानी अब इसको भूल जाओ, जब आपको एक्स आई की वैल्यू मिल गई तो आप इस क्लास इंटरवल को भूल जाओ। आपके पास एफ आई है, एक्स आई है, आप प्रोडक्ट निकाल सकते हो, आपके पास फॉर्मूला है और आप इजीली मीन को कैलकुलेट कर सकते हो। ठीक है, क्लियर है? तो ये जो मेथड हमने पढ़ा अभी, इस मेथड को हम कहते हैं DIRECT METHOD। ठीक है, DIRECT METHOD to find the mean of a grouped data। ठीक है, डिस्क्रीट वाला ध्यान रखना, वो यूज होता है अनग्रुप्ड डेटा के केस में, और ग्रुप्ड डेटा के केस में कॉन्टिन्यूअस फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन यूज होता है। ठीक, क्लियर है इतनी बात? तो आज की क्लास में हमने ग्रुप्ड डेटा का मीन निकालना सीखा, that by DIRECT METHOD। Next part of video में हम ग्रुप्ड डेटा के मीन को निकालने के जो अदर मेथड्स हैं उनको डिस्कस करेंगे, और साथ ही हम ये भी समझेंगे कि इन मेथड्स में डिफरेंस क्या है, यानी बाकी जो मेथड्स आगे आप पढ़ने वाले हो वो DIRECT METHOD से किस तरह डिफर करते हैं और क्यों डिफर करते हैं, क्यों हम उन मेथड्स को यूज़ करते हैं। तो आई होप आज की क्लास में हमने जो डिस्कस किया है वो आपको समझ में आया होगा। अगर आपको किसी भी तरह का डाउट है, कोई भी कंफ्यूजन है, तो आप अपने क्वेश्चंस को कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो आज की क्लास को यहीं पर एंड करते हैं। Thank you and stay tune to my channel.